ट्रैक रिकॉर्ड तो टूटना ही था, क्योंकि जो भी सरकार केंद्र में है और अधिकतर राज्यों में है, वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना ही नहीं चाहती है। अगर कोई एक ख़ास समुदाय के लोग आतताई हैं, आतंकवादी हैं, उद्यमी हैं, कानून को हाथ में लेते हैं, तो उनसे निपटने के लिए जो है संविधान है ना, पुलिस है ना, कि माहौल ख़राब करने के बाद उस पर जो है बात की जाए। एक कहावत है, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकारें खुद चाहती हैं कि देश में आग लगे, माहौल ख़राब हो। Social media, electronic media, newspaper, ठीक, ये लोग जो है जब दिल्ली में दंगे होते हैं हिंदू मुस्लिम के, तो एक पर्टिकुलर क्षेत्र में तो इंटरनेट पे बैन लगा देती है सरकार। काशी मथुरा के मुद्दे पर शिवलिंग मिला कि फव्वारा मिला, इस पे स्टूडियो में बिठाकर तथाकथित मुसलमान कट्टरवादी मुल्ला दाढ़ी वाले और टीकाधारी हिंदू धर्म के ठेकेदारों को बिठाकर अनर्गल प्रपंच करना, डिबेट करना, एक दूसरे की धार्मिक भावनाओं को बर्बाद करना, समाज में जो है वैमनस्य पैदा करना, नफरत पैदा करना, इसको रोकने की जिम्मेदारी किसकी है? सरकार की है। लेकिन सरकार खुद लगता है ये चाहती है कि अफरा तफरी देश में बनी रहे, नहीं तो क्या वजह है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो चैनल हैं डिबेट करते हैं, हमारे जैसे आदमी को बुलाते हुए घबराते हैं या नहीं बुलाते हैं, वो किसी ऐसे दाढ़ी वाले मुल्ला को पकड़ते हैं, उसको पैसा देते हैं ताकि वो उल्टी सीधी बातें करे। और भगवान शिव, जिसको शिवलिंग निकला, फवारा निकला, ये डिबेट का विषय नहीं है, ये समाधान का विषय है। भारतीय जनता पार्टी और कट्टरपंथी मुसलमान ये नहीं चाहते हैं कि देश में अमन चैन स्थापित हो, इसलिए ऐसा हो रहा है। सरकार के हाथ में संविधान है, सरकार के हाथ में कानून है। जब जब सरकार एक तरफ से पक्षपाती होगी और एक खास विशेष लोगों के खिलाफ होगी, तब तक समस्या का समाधान नहीं हो सकता। क्या नुपुर शर्मा को जो बात उसने कही पैगंबर साहब के ऊपर, उसको कहने के लिए प्लेटफॉर्म किसने दिया? प्लेटफॉर्म मीडिया ने दिया। उससे पहले हिंदू धर्म के देवी देवताओं, भगवान शिव, इनके ऊपर अनर्गल आरोप या अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किसने किया? मुसलमानों ने किया। तो ये प्रपंच हो रहा है। Modi, Yogi, Amit Shah, supreme court of India के जज आंख बंद किए हुए हैं। लोग कहते हैं आप जज के खिलाफ नहीं, जज भगवान है।
अफरा तफरी मची हुई है देश में, और आप कानून की बात करके काशी मथुरा के मामले में डेटे जो फिक्स कर रहे हो। 26 साल तक देश की आधी पूरी व्यवस्था को बर्बाद कर दिया गया राम मंदिर बाबरी मस्जिद मुद्दे पे। क्या छप्पन साल तक काशी मथुरा को लेके भी लड़ोगे? जाहिल है क्या मौलाना लोग? जाहिल हैं? इस्लाम ये सिखाता है कि किसी दूसरे धर्म को जो है अनर्गल कहो, या सनातन धर्म ये कहता है कि आप किसी के धर्म के पैगंबर को, अवतार को, महापुरुष को अनर्गल बातें कहो। ये बात हमारे जो मौलाना है उनको भी समझना चाहिए और हिंदू धर्म के जो ठेकेदार हैं उनको भी समझना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, राजनीति क्या इन चीजों पर राजनीति होती है?
फिर राजनीति की जगह कहाँ रह जाएगी अगर
राजनीति उस पर करो कि लोगों को रोजगार देना है, महिलाओं का सम्मान करना है, किसानों को सही उपज का दाम देना है, देश को विकास की ओर आगे ले जाना है। इस पे ध्यान देने का काम सरकार का है। विपक्षी दल, सरकार नाकाम है।
सरकार इसको नहीं कर रही?
विपक्षी दल अगर जो है एकजुट होकर या कट्टरपंथी मुसलमान, दस मुसलमान अगर जो है अनर्गल बातें करते हैं तो उनके बदले में क्या आप सारी मुसलमान कौम को क्वेश्चन मार्क कर सकते हो? इसी तरह से अगर चार हिंदू लोग हैं, नुपुर शर्मा, नवीन जिंदल और इस तरह के लोग, तो उनको देखते हुए, उनकी प्रतिक्रिया को देखते हुए आप समूचे सनातन धर्म या हिंदू धर्म के मानने वालों पे क्वेश्चन नहीं कर सकते। ये चीज सरकार को समझना चाहिए। मैंने तो ये कहा ही नहीं कि बीजेपी कर रही है, मैंने कहा कोई भी सरकार हो जो कर रहा है, जब तक कानून का राज नहीं स्थापित होगा कहीं पे भी, जब तक के डिस्क्रिमिनेशन नहीं खत्म होगा, कुछ नहीं हो सकता।
कौन कर रहा है फिर? कौन कर रहा है?
एक है, वो ऐसे आएगा निष्पक्षता से कि आप जो है एक डंडे से सबको हाको, संविधान की दुहाई दे रहे हो, है?
वो कैसे आएगा? मतलब कहीं ना कहीं आप कह रहे हैं कि योगी जी वाला फॉर्मूला अपना।
योगी जी का फार्मूला, योगी जी जहां पे जो है सही है, जो चीजें वो जैसे निष्पक्षता से कर रहे हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अभी एक मस्जिद के बाहर सात लोगों ने सुअर का जो है गोश्त काट के डाल दिया, योगी जी ने आदेश दिया पुलिस को कि पता करो, पता चला योगी जी जो है कोई छोटे पद पे तो है नहीं, उनको रात में ही पता चल गया था कि ये जो हरकत की है ये हिंदुओं ने की है, टोपी लगा ली है उन्होंने मुसलमानों की। उन्होंने ये जानते हुए उन हिंदुओं को जेल भेजा, राजद्रोह का मुकदमा सुनिए तो भेज दिया ना। तो अगर हर जगह जो है इसी तरह का मानदंड योगी, मोदी और अमित शाह जी और ये आपके झारखंड मुक्ति मोर्चा के जो मुख्यमंत्री हैं झारखंड के हेमंत सोरेन, भूपेश बघेल, आप दूसरों का मैं नाम ले रहा हूँ, मैं ना कांग्रेसी हूँ, ना मैं आम आदमी पार्टी का हूँ, ना बीजेपी का चमचा हूँ, मैं तो वो बात कह रहा हूँ जो समाज के लिए जरूरी।